नमस्कार आप देख रहा है आरेडी नियूज मैह यूगी श्क्रवर्ती विहार विधान सवा का मानसुन सत्र चल रहा है और पिछले तीन दिनों से मानसुन सत्र को बीजेपी बाधित करने का काम कर रही है सदन में हंगामे की बज़ा से सदन की कारिवाही नहीं हो पा रही है आज तीसरे दिन भी सदन की कारिवाही नहीं हो पाई जिसके बाद आरजेडी और जेडियू के विधायकों ने और मंतरियों ने जो है बीजेपी पर जोड़दार हमला बोला और कहा कि इन्हें जनता के काम कास से मतलब नहीं है इसलिए सदन की कारवाहिव को रोकने का काम कर रहे हैं सुनिए महागठवंधन के बिधायकों ने किस तरह से बीजेपी पर जोरदार हमला पूछिए कि आखिर सदन क्यों नहीं चलने देते हैं आप पूछिए उनको कि जो बिहार बिधास सभा का कारसंच लगाना उनकी फित्रत में रही है इसलिए जनता के समस्याओं से उन्हें कोई लेना देना नहीं है इसलिए विधान सभा को बाधित करने का काम करते हैं जन मानसों के समस्याओं के परती जरा सा भी सम्वेदन शीलता है अगर सम्वेदन होते सम्वेदन शील होते तो जो कोश्चन्स हैं बिहार में जो जौलन बहुत सारे सवालात हैं उसके जवाबात सरकार देने को जब तैयार है तो आप कुर्सियत तोड़ दे रहे हैं परचा पार है तो यह कौन सी चीज़ आप कर रहे हैं और बीजेपी मुक्त भारत बनाना चाहती है क्योंकि यह लोग अंग्रेजों के डलाल है जो अंग्रेज नाथू रामगोडसे के यह लोग है जो नाथू रामगोडसे ने गांधी जी के हप्या किया था उन्हीं के लोग लेकिन बिहार और देश से कोई मतलब नहीं है बीजेपी वालों को न लोगों के समस्याओं का निदान करने का उनकी फितरत में सिर्फ और शिर्फ आग लगाना उनके फित्रत में रही है इसलिए जनता के समास्याओं से उन्हें कोई लेना देना नहीं है इसलिए विद्धान सवा को बाधित करने का काम करते यहां तो रोज चार सिट हो रहा है बेवज़ा उसमें जान कहीं कुछ नहीं है जान रहने पर जो नेता होता है कार करता होता है अफसर होता है वो डर जाता है इनके इन पर तो हमेशा चार सिट होगा करता है और कुछ होगा नहीं यह बात सचाई है चुकि इनका कुछ है नहीं मामता और भाजपा छोड़िये ने यार जीद पर आप लोग ज्यादा आ रहा हुए हैं बीजेपी कम अरी हुई है और जो मने मोदी मीडिया है वो ज्यादा इसको प्रिसराइज कर रहा है और जो मोदी मीडिया नहीं है वो ज्यादा प्रस्तराइज नहीं कर रहा बात शमता आएक दम ज़सन चलाने के लिए हम लोग हैं और महँगाई के खिलाप में आज हम लोग मार्च करेंगे गेट से जो महाँगाई देश में पूरा देश मिलाई हुई है महंगाई पर काबू पावे बेरोजगारों को रोजगार दे यह हम लोग आज मानिये मानिये विधायक सब लोग 10 नमबर गेट तो ही सामने वाला बुलता है ना अरे उसके पास आदमी कहां कि त्यारी होगा अरे उसके निकले यही बिहार है ना जहां आडवानी जी का रत रोका गया था पता है ना जनता उनको रोक लेगी ऐसे ही ऐसे ही रोक लेगी कोई महंगाई के खिलाप में हम लोग आंदोलन करने जा रहे हैं और सच्चाई को जनता के बीच में रखने जा रहे हैं और इनका जो है जनता से कोई लेना देना नहीं है सिर्फ हंगामा करना इनका काम है और इसके अलावे इनके पास कोई मुद्दा नहीं है हमको समझ में बात नहीं आ रहा है किसी इसका इस्तिपा तरीपार आदमी जब देश का ग्री मंत्री हो सकता है तो पहले उनके इस्तिपा देना चाहिए कि तरीपार रहे हैं आपको ग्री मंत्री नहीं बनना चाहिए देश में इतनी बर्योशकारी है इतना महंगाई है उसस निजात नहीं खिलाप रही है सरकार जेंगर की तो पहले उनिके खिलाप में लोको आंजोदन करना चाहिए देश की जनता इस बार सजग है और बीजेपी मुक्त भारत बनाना चाहती है क्योंकि ये लोग अंग्रेजों के डलाल है जो अंग्रेज नाथूराम गौटसे के ये कोई प्रेसर नहीं हम लोग इस पूसली काम कर रहे हैं और कहीं कुछ मामला नहीं है ये केवल पॉलिटिकल दवाव दिलाने और उनको बदनाम करने का परियास किया जा रहा है लेकिन पॉब्लिक है सब जानती सिख्षक के समस्याओं का निदान होने जा रहा है इसलिए समझ रहे हैं कि ये लोग यूजें थ्रो वाले आदमी हैं इसलिए सिख्षक इनके प्रेरे में नहीं महांगाई पर हम लोगा प्रदसन है दस नंबर गेट से और आएंगे सदन तक और महांगाई की खिलाफ में हम लोग एक जूट होकर प्रदसित करने का काम करें लोगों क अपने अपने राजा नहीं नों अब हम भाता इनसाफ से यह बात कही कि क्या भारती जनता प्रद्ट को बिहार के जन시간 सों जो मानसे समस्यां के परती जरा सा भी सम्वेदन शीलता है अगर सम्वेदन होते तो जो कोश्चन्स हैं बिहार में जो जॉलन बहुत सारे सवालात हैं उसके जवाबात सरकार देने को जब तैयार है तो आप कुरसियत तोड़ दे रहे हैं परचा फा रहे हैं तो यह कौन सी चीज़ आप कर रहे हैं नेता पतिपर्च का यह आरूप है कि अपने नहीं नहीं एक दम परक्रिया आज से थोड़े हैं जब से यह काइम हुई है यह हमारा सदन उसमें है यह बात है भारती जनता पार्टी को इस बात से कोई मतलब नहीं है कि बिहार के लोगों की क्या समस्या उस समस्या के बारे में एक सही आकलन डिसकॉशन विधान सभा में हो और आप है यह घजब का ट्रेंड है पार्लामेंट के अंदर जो विपक्ष है उसको जवाब देने को सरकार तयार नहीं रहती है पार्लामेंट में और यहां जब सरकार तयार है तो विपक्ष नहीं चाहती है कि सदन चले डबल स्टेंडर है उनके कहने से क्या उनके उनके वरस्टा चार के मामले मैंने शुरूर से कहा है कि जिनके घर खुद शीशे के मकान में होते हैं वो हाथ में पत्तर कैसे ले सकते हैं भारती जनता पार्टी और उनके नेताओं का इतिहास और जिसको जिसको वो ले रहे हैं और ले करके एकदम दूद की तरह साफ सफाफ बता रहे हैं उ उनका इतिहास किया उनके खिलाफ तो मोर्चा लगाते थे चारशीट करते थे तो इतिहास पता है न हम लोगों को डबल स्टेंडर के लोग हैं और जनता के हीतों के बारे में कोई चिंता ही नहीं है उनको सब हो जाएगा इस से इसको लेकर के जो लक्ष है हमारा दोजार चौबिस का जो सरकार चले देश के अंदर अधिनायक वाद की परेशान करने वाली सरकार जो है वो जाय लक्ष एक दर निधारित है यह सब चीज़े भी हो जाएंगे पर दिन भी सर्फ सदन नहीं चला लगतार विरोध कर रही है उनसे पूछिए कि आखिर सदन क्यों नहीं चलने देते आप बिना नियम के सदन चलाते थे तो सदन तो नियम से चलता है और जिस तरह से इस तरह जिस तरह से यह भारतिय जंता पार्टी के सभी मानने विधायका और उनके विरोधिदल के नेता जिस तरह का किर्थ कर रहा है बिहार की जंता देख रही है इनको सिर्फ मतलब है अपनी बा नेता बिरोधी दल तो बात कर रहा है उनको बात तो कहा गया आप भूल ने के लिए क्या बोल रहा है उनका रेकर्ड उठाकर देख लिए वो कोई बात नहीं बोलते है कुछ भी बोल ने बोल करें अपना समय बरवात करते हैं सदन का भी समय बरवात करते हैं तब किसमात के लिए इनको समय दिया जाएगा उनके लिए अलग नियम है और दूसरे मेंबर के लिए अलग समय है सभी मेंबरों के मान बरावर हैं जो भी प्रस नियम के हिसाब से आएंगे उसका जवाब सरकार रहे हैं लिग्षेंस existe और डायक्ट टेलिकास हो रहे हैं पूरी बात को देख लिडीए समझ लिए कि जो भी आरोप लगा रहे हैं पैद्लिया दिसकसीं कर लेते हैं है करो न तक हिए आप सवाल नहीं ले रहे हैं जब 20 मिनिट खतम हो गया तो उनके सवाल का जवाब कहां से दिया जाएगा और सबसे पहले तो अलब सुचित प्रस्थ का जबाब नहीं के पार्टी के राना रंधिर सिंग का है उसका जवाब सरकार नहीं दिया और तारां कि सदन तक नामा करें है और अनलगर अलाप रहे हैं बाहर कुछ और भीतर कुछ इस सब दो हजार चोबिस में हिसाब चुकता करेंगे विहार के जन्ता